कथा कहानी काव्य में आपका स्वागत है कहानियों, कविताओं और व्यंग के रूप में साहित्य हमें वक्त विशेश के देश, समाज और जीवन दर्शन से अवगत कराता है यह हमारा एक प्रयाज है ऐसी रचनाव को आवाज दे कर आप तक पहुँचाने का हमारे साथ जुड़िए हमारे यूट्यूब चानल और फेस्बुक पेज पर लाइक, शेर, सब्सक्राइब, कथा, कहानी, काव्यो मुंशी प्रेम चंद के उपन्यास, गोदान का पंधरवां भाग, वेरे यानि मनीशा के साथ होरी मन मारे बैठा था कि पंधित दातादीन ने जाकर पुकारा होरी की चाती धड़कने लगी, क्या कोई नई विपत्ती आने वाली है? आकर उनके चरंच होए और कोड़े के सामने उनके लिए माची रख दी दातादीन ने बैठते वे अनुग्रह के भाव से कहा से बैल खोल ले जाता, यहीं लाहस गिर जाती मैं तुमसे जनेव हात में लेकर कहता हूं होरी मैंने तुम्हारे उपर डांड ना लगाया था धनिया मुझे नाहक बदनाम करती फिरती है यहे लाला पटेश्वरी और जिंगुरी सिंग की कारस्तानी है मैं तो लोगों के कहने से पंचायत में बैट भर गया था वह लोग तो और कड़ा दंड लगा रहे थे मैंने कह सुनके कम कराया मगर अब सब जने सर पर हाथ धरे रो रहे हैं समझे थे यहां उन्ही का राज है यह न जानते थे कि गाउं का राजा कोई और है तो अब अपने खेतों की बॉआई का क्या इंतिजाम कर रहे हो होरी ने करुण कंट से कहा क्या बताओं महाराज परती रहेंगे परती रहेंगे? यह तो बड़ा अनर्थ होगा भगवान की यही इच्छा है तो अपना क्या बस? मेरे देखते तुम्हारे खेत कैसे परती रहेंगे? कल मैं तुम्हारी बॉआई करा दूँगा अभी खेत में कुछ तरी है उपस्ट दस दिन पीछे होगी इसके सिवा और कोई बात नहीं हमारा तुम्हारा आधा साजह रहेगा इसमें ना तुम्हे कोई टोटा है ना मुझे मैंने आज बैठे बैठे सोचा तो चित बड़ा दुखी हुआ कि जुते जुताए खेत परती रहे जाते हैं औरी सोच में पढ़ गया चौमा से भर इन खेतों में खाद डाली जोता और आज किवल बुआई के लिए आधी फसल देनी पड़ रही है उस पर एहसान कैसा जता रहे है लेकिन इससे तो अच्छा यही है कि खेत परती पड़ जाए और कुछ ना मिलेगा लगान तो निकल ही आएगा नहीं अब की बेबाकी ना हुई तो बे दखली आई धरी है उसने यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया दाता दिन प्रसन हो कर बोले तो चलो मैं अभी बीज तॉल दू जिसमें सबेरे का जंजटना रहे रोटी तो खा ली है ना होरी ने लजाते वे आज घर में चूला ना जलने की कथा कही इसी बात पर तुमसे मेरा जी उड़ता है अरे भले आदमी इसमें लासरम की कौनसी बात है हम सब एक ही तो है तुम सुद्र होए तो क्या हम बामन होए तो क्या हैं तु सब एक ही घर के दिन सबके बराबर नहीं जाते कौन जाने कल मेरे ही उपर कोई संकट आ पड़े तो मैं तुमसे अपना दुख न कहूंगा तो किस से कहूंगा अच्छा जो हुआ सो हुआ चलो बैंगी के साथ तुम्हें मन दो मन अनाज भी खाने को तोल दूँगा आद घंटे में होरी मन भर जो का टोकरा सिर पर रखे आया तो घर की चक्की चलने लगी धनिया रोती थी और साहस के साथ जो पीशती थी अगवान उसे किस कुकर्म का यह दंड दे रहे है दूसरे दिन से बवाई शुरू हो गई पोरी का सारा परिवार इस तरह काम में जुटा हुआ था मानो सब कुछ अपना ही है कई दिन के बाद सिचाई भी इस तरह हुई दातादीन को सेत मेत के मजूर मिल गए अब कभी कभी उनका लड़का मातादीन भी घर में आने लगा जवान आदमी था बड़ा रसिक और बातचीत का मीठा दातादीन जो कुछ छीन जपट लाते थे वह उसे भांग बोटी में उड़ाता था एक चमारिन से उसकी आशनाई हो गई थी इसलिए अभी तक ब्यहाना हुआ था वह रहती थी पर सारा गाउं यह रहसे जानते हुए भी कुछ न बोल सकता था हमारा धर्म है हमारा भोजन भोजन पवित्र रहे फिर हमारे धर्म पर कोई आच नहीं आ सकती रोटियां ढाल बनकर अधर्म से हमारी रक्षा करती है अब साजे की खेती होने से मातादीन और जुनिया से बातचीत करने का अफसर मिलने लगा वह ऐसे दाउं से आता जब घर में जुनिया के सिवा और कोई न होता कभी किसी बहाने से, कभी किसी बहाने से जुनिया रूपती न थी लेकिन जवान थी और उसकी चमारिन प्रेमिका से अच्छी थी कुछ दिन शहर में रह चुकी थी पहनना, ओडना, बोलना, चालना जानती थी और लजजाशील भी थी जो इस तरी का सबसे बड़ा आकर्शन है मातादीन कभी-कभी उसके बच्चे को गोद में उठा लेता और प्यार करता जुनिया निहाल हो जाती थी एक दिन उसने जुनिया से कहा तुम क्या देखकर गोबर के साथ आई जुना जुनिया ने लजाते हुए कहा भाग खीच लाया महराज, और क्या कहूं मातादीन दुखी मन से बोला बढ़ा बेवफा आदमी है तुम जैसी लच्चमी को छोड़ कर न जाने कहां मारा मारा फिर रहा है चंचल सुभाव का आदमी है इसी से मुझे शंका होती है कि कहीं और न फस गया हो ऐसे आदमियों को धो गोली मार देना चाहिए आदमी का धरम है जिसकी बहाँ पकड़े उसे निभाए यह क्या कि आदमी के जिंदगी खराब कर दी और आप दूसरा घर ताकने लगे युफ्ती रोने लगी मातादीन ने इधर उधर ताक कर उसका हाथ पकड़ लिया और समझाने लगा तुम उसकी क्यों परवा करती हो जुना चला गया चला जाने दो तुम्हारे लिए किस बात की कमी है रोपए, पैसे, गहना, कपड़ा जो चाहो मुझसे लो जुनिया ने धीरे से हाथ छुडा लिया और पीछे अटकर बोली सब तुम्हारी दया है महराज मैं तो कहीं की न रही घर से भी गई, यहां से भी गई ना माया मिली, ना राम ही हाता है दुनिया का रंग-ढंग ना जानती थी इसकी मीठी-मीठी बाते सुनकर जाल मिफस गई मातादीन ने गोबर की बुराई करनी शुरू की वह तो निराल लफंगा है घर का न घाट का जब देखो माबाप से लड़ाई कहीं पैसा पा जाए चट जुआ खिल डालेगा चरस और गांजे में उसकी जान बस्ती थी सोहदों के साथ घुमना बहु बेटियों को छेड़ना यही उसका काम था ठानेदार सहा बदमाशी में उसका चालान करने वाले थे हम लोगों ने बहुत खुशामत की तब जाकर छोड़ा दोसरों के खेत खलिहान से अनाज उड़ा लिया करता था कहीं बार तो खुद उसी ने पकड़ा था पर गांव घर समझ कर छोड़ दिया सोना ने बाहर आकर कहा भाबी, अम्मा ने कहा है अनाज निकाल कर धूप में डाल दो नहीं तो चोकर बहुत निकलेगा पर्णित ने जैसे बघार में पानी डाल दिया हो मातादीन ने अपनी सफाई दी मालूम होता है तेरे घर बरसात नहीं हुई चौमासे में लकड़ी तक गिली हो जाती है अनाज तो अनाज ही है यह कहता हुआ वह बाहर चला गया सोना ने आकर उसका खेल बिगाड़ दिया सोना ने जुनिया से पूछा था मातादीन क्या करने आये थे जुनिया ने माता से कोड़ कर कहा पगहिया मांग रहे थे मैंने कह दिया यहां पगहिया नहीं है यह सब बहाना है, बड़ा खराब आद्मी है, मुझे तो बड़ा भला आद्मी लगता है, क्या खराबी है उसमें? तुम नहीं जानती, सिलिया चमारिन को रखे वे है, तो इसी से खराब आद्मी हो गया, और काहे से आद्मी खराब कहा जाता है? तुम्हारे भाईया भी तो मुझे लाए हैं, वह भी खराब अदमी है सोना ने इसका जवाब ना दे कर कहा मेरे घर में फिर कभी आएगा तो तुद्धकार दूंगी और जो उससे तुम्हारा भ्याव हो जाए सोना लजा गई तुम तो भावी गाली देती हो क्यों, इसमें गाली की क्या बात है मुझसे बोले तो मुझ जुलस तुम तो क्या तुम्हारा भ्याव किसी देवता से होगा गाउं में ऐसा सुन्दर सजीला जवान दूसरा कौन है तो तुम चली जाओ उसके साथ से लिया से लाख दर्जे अच्छी हो मैं क्यों चली जाओ मैं तो एक के साथ चली आई अच्छा है या बुरा तो मैं भी जिसके साथ ब्याव होगा उसके साथ चली जाओंगी अच्छा हो या बुरा और जो किसी बोड़े से ब्याव हो गया सोना हसी मैं उसके लिए नरम नरम रोटियां पकाऊंगी उसकी दवाईयां कूटोंगी, छानोंगी उसे हाथ पकड़कर उठाऊंगी जब मर जाएगा तो मूँ ढापकर रोऊंगी और जो किसी जवान के साथ हुआ तब तुम्हारा सिर हाँ नहीं तो अच्छा बताओ, तुम्हें बोढ़ा अच्छा लगता है कि जवान जो अपने को चाहे वही जवान है न चाहे वही बोढ़ा है दैव करें, तुम्हारा ब्या किसी बोढ़े से हो जाए तो देखू तुम उसे कैसे चाहती हूँ तब मनाओगी किसी तरह निगोड़ा मर जाए तो किसी जवान को लेकर बैठ जाओ मुझे तो उस बोढ़े पर दया आए इस साल इधर एक शक्कर का मिल खुल गया था उसके कारिंदे और दलाल गाउं गाउं घूम कर किसानों की बड़ी उख मोल ले लेते थे पेर कर भी यही दा मिलता है तो पेरने की महनत क्यों उठाई जाए सारा गाउं खड़ी उख पेजने को तयार हो गया अगर कुछ कम भी मिले तो परवा नहीं ततकाल तो मिलेगा किसी को बैल लेना था, किसी को बाकी चुकाना था कोई महाजन से गला छुड़ाना चाहता था होरी को बैलों की गोई लेनी थी अब क्योख की पैदवार अच्छी न थी इसलिए यह डर था कि माल न पड़ेगा और जब गुड के भाव मिलकी चीनी मिलेगी तो गुड लेगा ही कौन सभी ने बयाने ले लिए होरी को कम से कम सो रुपे की आशा थी इसमें एक मामुली गोई आ जाएगी लेकिन महाजनों का क्या करें दातादीन, मंगरू, दुलारी, सिंगुरी सिंग सभी तो प्राण खा रहे थे अगर महाजनों को देने लगेगा तो सो रुपे सूद भर को भी न होंगे कोई ऐसी जुगतना सूचती थी कि उख के रुपे हाथ में आ जाए और किसी को खबर न हो जब बैल घर आ जाएंगे तो कोई क्या कर लेगा, गाड़ी लदेगी तो सारा गाउं देखेगा ही तौल पर जो रुपे मिलेंगे वे सबको मालूम हो जाएंगे संभव है मंगरू और दाता दीन हमारे साथ साथ रहें इधर रुपे मिले, उधर उन्होंने गर्दन पकड़ी शाम को गिरधर ने पूछा तुम्हारी उख कब तक जाएगी होरी काका? होरी ने जहांसा दिया अभी तो कुछ ठीक नहीं है भाई तुम कब तक ले जाओगे? गर्दर ने भी जहांसा दिया अभी तो मेरा भी कुछ ठीक नहीं है काका और लोग भी इसी तरह की उड़न घाईयां बताते थे किसी को किसी पर विश्वास में था जिंगुरी सिंके सभी रिनियां थे और सबकी यही इच्छा थी कि जिंगुरी सिंके हाथ रुपे न पढ़ने पाएं नहीं वैस सबका हजन कर जाएगा और जब दूसरे दिन असामी फिर रुपे मांगने जाएगा तो नया कागज, नया नजराना, नई तहरीर दूसरे दिन शोभा आकर बोला दादा, कोई ऐसा उपाए करो कि जिंगुरी को हैजा हो जाए ऐसा गिरे कि फिर ना उठे होरी ने मुस्कुरा कर कहा क्यूं? उसके बाल बच्चे नहीं है? उसके बाल बच्चों को देखें कि अपने बाल बच्चों को देखें वह तो दो-दो महरियों को आराम से रखता है यहां तो एक को भी रूखी रोटी भी मैसर नहीं सारी जमा ले लेगा एक पैसा भी घर ना लाने देगा मेरी तो हालत और भी खराब है भाई जमादार से कहें कि भाईया कुछ ले ले मगर उक चट पर तौल दे दाम पीछे देना इधर जिंगुरी से कह देंगे अभी रुपे नहीं मिले होरी ने विचार करके कहा जिंगुरी सिंग हमसे तुमसे कई गुना चतुर है सोभा जाकर मुनीम से मिलेगा और उसी से रुपे ले लेगा हम तुम ताकते रह जाएंगे जिस खन्ना बाबु का मिल है उन्हीं खन्ना बाबु की महाजनी कोठी भी है दोनों एक हैं शोभा निराश होकर बोला नजाने इन महाजनों से भी कभी गला छूटेगा की नहीं बोरी बोला इस जनम में तो कोई आशा नहीं है भाई हम राज नहीं चाहते होग विलास नहीं चाहते खाली मोटा जोटा पहनना और मोटा जोटा खाना और मरजाद के साथ रहना चाहते हैं फैब ही नहीं सदता शोभा ने धूर्टता के साथ कहा मैं तो दादा इन सबों को अब की चक्मा दूँगा जमादार को कुछ दे दिलाकर इस बात पर राजी कर लूँगा कि रुपए के लिए हमें खूब दोड़ाएं जिंगुरी कहां तक दोड़ेंगे होरी ने हसकर कहा यह सब कुछ ना होगा भाईया कुशल इसी में है कि जिंगुरी सिंग के हाथ पाउं जोड़ो हम जाल में फसे हुए हैं जितना ही फड़पड़ाओगे उतना ही और जकड़ते जाओगे तुम तो दादा बुड़ो की सी बाते कर रहे हो गट घरे में फसे बैठे रहना तो कायरता है फंदा और जकड़ जाए बला से पर गला छुड़ाने के लिए जोड़ तो लगाना ही पड़ेगा यही तो होगा जिंगुरी घरद्वार निलाम करा लेंगे खरा ले निलाम मैं तो चाहता हूँ कि हमें कोई रुपे ना दे हमें भूंको मरने दे लाते खाने दे एक पैसा भी उधार ना दे लेकिन पैसा वाले उधार ना दे तो सूध कहां से पाएं एक हमारे उपर दावा करते हैं तो दूसरा हमें कुछ कम सूध पर रुपे उधार देकर अपने जाल में फसा लेता है मैं तो उसी दिन रुपे लेने जाओंगा जिस दिन जिंगुरी कहीं चला गया होगा होरी का मन भी विचलित हुआ हाँ, ये ठीक है उख तुलवा देंगे, रुपे दाव घात लेकर ले आएंगे बस बस, यही चाल चलो दूसरे दिन प्राते काल गाओं के कए आदमियों ने उख काटने शुरू की होरी भी अपने गाओं में गणासा लेकर पहुँचा उधर से शोभा भी उसकी मदद को आ गया पुनिया, जुनिया, धनिया, सोना, सभी खेत में जा पहुँची कोई उख काटता था, कोई छीलता था, कोई पूले बांधता था महाजनों ने जो उख कटते देखी तो पेट में चुहे दोड़े एक तरफ से दुलारी दोड़ी, दूसी तरफ से मंगरू सह तीसरी ओर से मातादीन और पटेश्वरी और जिंगुरी के प्यादे दुलारी हाथ पाँ में मोटे मोटे चांदी के कड़े पहने कानों में सोने का जुमक, आखों में काजल लगाए बूढ़े यौवन को रंगे रंगाए आखर बोली पहले मेरे रुपे दे दो, तब उख काटने दूँगी मैं जितना ही गम खाती हूँ, उतना ही तुम शेर होते हो दो साल से एक धेला सूध नहीं दिया, पचास तो मेरे सूध के होते हैं होरी ने घिगिया कर कहा भावी उख तो काट लेने दो, इनके रुपे मिलते हैं तो जितना हो सकेगा तुमको भी दूँगा नगाओं छोड़कर भागा जाता हूँ, ना इतनी जल्द मौत ही आई जाती है खेत में खड़ी उख तो रुपे न देगी दुलारी ने उसके हाँ से गंडासा चीन कर कहा नियत इतनी खराब हो गई है तुम लोगों की, तब ही तो बरक्कत नहीं होती आज पांच साल हुए होरी ने दुलारी से तीस रुपे लिये थे तीन साल में उसके सो रुपे हो गए तब स्टांप लिखा गया, दो साल में उस पर पचास रुपया सू चड़ गया था औरी बोला, सववाईन, नियत तो कभी खराब नहीं की और भगवान चाहेंगे तो पाई पाई चुका दूगा हाँ, आज कल तंग हो गया हुँ, जो चाहे कहलो सववाईन को जाते देर नहीं हुई कि मंगरू सहा पहुँचे काला रंग, तोंद कमर के नीचे लटकती हुई दो बड़े-बड़े दांथ सामने जैसे काट खाने को निकले हुई सिरपर टोपी, गले में चादर उम्र भी पचास से जादा नहीं पर लाठी के सहारे चलते थे गठिया का मरज हो गया था खांसी भी आती थी, लाठी टेक कर खड़े हो गए और होरी को डांट बताई पहले हमारे रुपे दे दो होरी, तब हुख काटो हमने रुपे उधार दिये थे, खैरात नहीं तीन-तीन साल हो गए, ना सूध ना ब्याज मगर ये ना समझना कि तुम मेरे रुपे हजम कर जाओगे मैं तुम्हारी मुदेर से भी वसूल कर लूँगा शोभा मस्खरा था, बोला तब काहे को घबडाते हो सहाजी, इनके मुदेर ही से तो वसूल कर लेना, नहीं एक-दो साल के आगे पीछे दोनों ही सरग में पहुँचोगे, वहीं भगवान के सामने अपना हिसाब चुका लेना मंगरू ने शोभा को बहुत बुरा बला का जमा मार, बेइमान, इत्यादी लेने की बेर तो दुम हिलाते हो पर जब देने की बेर आती है तो गुर राते हो घर बिक्वा लूँगा, बैल, बधिये, निलाम करा दूँगा शोभा ने फिर छेड़ा अच्छा, इमान से बताओ साहाब कितने रुपे दिये थे, जिसके अब तीन सो रुपे हो गए है जब तुम साल के साल सूद ना दोगे, तो आप ही बढ़ेंगे पहले-पहल कितने रुपे दिये थे तुमने, पचास ही तो कितने दिन वे, यह भी तो देख पाच्छे साल होए होंगे दस साल हो गए पूरे, ग्यारवां जा रहा है पचास रुपे के तीन सो रुपे लेते तुम्हें जरा भी सरम नहीं आती सरम कैसी, रुपे दिये हैं कि खैरात मांगते हैं होरी ने इन्हें भी चिरौरी बिंती करके विदा किया दाता दीन ने होरी के सांजे बे खेती की थी बीज देकर आधी फसल ले लेंगे इस वक्त कुछ छिर छाड करना नीती विरौध था जिंगोरी सिंग ने मिलके मैनेजर से पहले ही सब कुछ कह सुन रखा था उनके प्यादे गाड़ियों पर उख लदवा कर नाव पर पहुँचा रहे थे नदी गाउं से आध मील पर थी एक गाड़ी दिन भर में साथ आठ चक्कर कर लेती थी और एक नाव एक खेवे में पचास गाड़ियों का बोज लाद लेती थी इस तरहे किफायत पढ़ती थी इस सुविदा का इंतजाम करके जिंगुरी सिंग ने सारे इलाके को एहसान से दबा दिया था तौल शुरू होते ही जिंगुरी सिंग ने मिल के पाटक पर आसन जमा लिया एक एकी उख तौलाते थे, दाम का पुर्जा लेते थे खजानची से रुपे वसूल करते थे और अपना पावना काट कर असामी को दे देते थे असामी कितना ही रोये, चीखे, किसी की न सुनते थे बालिक का यही हुकम था, उनका क्या बस होरी को 120 रुपे मिले उसमें से जिंगुरी सिंग ने अपने पूरे रुपे सूथ समेथ काट कर कोई 25 रुपे होरी के हवाले किये होरी ने रुपे की और उदासीन भाव से देख कर कहा यह लेकर मैं क्या करूँगा ठाकुर, यह भी तुम ले लो मेरे लिए मजूरी बहुत मिलेगी जिंगुरी ने 25 रुपे जमीन पर फैंक कर कहा लो या फैंक दो, तुम्हारी खोशी तुम्हारे कारण मालिक की घुड़कियां खाई और अभी राय साहब सिर पर सवार हैं कि डांड के रुपे अदा कर तुम्हारी गरीबी पर दया करके इतने रुपे दिये देता हूँ नहीं एक धेला भी न देता अगर राय साहब ने सक्थी की तो उल्टे और घर से देने पड़ेंगे होरी ने धीरे से रुपे उठा लिए और बाहर निकला कि नोखे रामने ललका रहा होरी ने जाकर पची सो रुपे उनके हाथ पर रख दिये और बिना कुछ कहे जल्दी से भाग गया उसका सिर्ट चक्कर खा रहा था शोभा को इतने ही रुपे मिले थे बहे बाहर निकला तो पटेश होरी ने घेरा शोभा बदल पड़ा बोला मेरे पास रुपे नहीं है तुम्हें जो कुछ करना हो कर लो पटेश वरी ने गरम होकर कहा उख बेची है कि नहीं हाँ बेची है तुम्हारा यही वादव तो था कि उख बेच कर रुपे अदूगा हाँ था तो फिर क्यों नहीं देते और सब लोगों को दिये हैं कि नहीं हाँ दिये है तो मुझे क्यों नहीं देते मेरे पास अब जो कुछ बचा है वह बाल बच्चों के लिए है पटेश वरी ने बिगड़ कर कहा तुम रुपे दोगे सोभा और हाथ जोड़ कर और आज ही हाँ अभी जितना चाहो बहक लो एक रपट में जाओगे छे महीने को पूरे छे महीने को ना एक दिन बेस का ना एक दिन काम ये जो नित्य जुआ खेलते हो वह एक रपट में निकल जाएगा मैं जमिनदार या महाजन का नौकर नहीं हूँ जिसका दुनिया भर में राज है और जो तुम्हारे महाजन और जमिनदार दोनों का मालिक है पटेश्वरी लाला आगे बढ़ गए शोभा और होरी कुछ दूर चुपचाप चले मानो इस धिकार ने उन्हें संग्याहीन कर दिया हो तब होरी ने कहा शोभा इसके रुपए दे दे समझ लो उख में आग लग गई थी मैंने भी यही सोच कर मन को समझाया है शोभा ने आहत कंट से कहा हाँ दे दूँगा दादा ना दूँगा तो जाऊंगा कहा सामने से गिर्धर ताड़ी पिये जूमता चला आ रहा था दोनों को एक साथ देखकर बोला जिंगुरिया ने सारे का सारा ले लिया होरी काका चबैना को भी एक पैसा न छोड़ा हत्यारा कहीं का रोया गिड़ गिड़ाया पर इस पापी को दया ना आई शोभा ने कहा ताड़ी तो पिए वे हो, उस पर कहते हो एक पैसा भी न छोड़ा गिर्धर ने पेट दिखा कर कहा सांज हो गई जो पानी की बूंद भी कंट तले गई हो तो गो मास बराबर एक कंणी मुँ में दबा ली थी, उसकी ताड़ी पीली सोचा साल भर पसीना गारा है तो एक दिन ताड़ी तो पीलू मगर सच कहता हूँ, नसा नहीं है एक आने में क्या नसा होगा? हाँ जूम रहा हूँ जिसमें लोग समझें खोब पिये हुए है बड़ा अच्छा हुआ काका बेबाकी हो गई बीस लिये? उसके एक सो साट भरे, कुछ हद है होरी घर पहुँचा तो रूपा पानी लेकर दोड़ी, सोना चिलम भर लाई धनिया ने चबेना और नमक लाकर रख दिया और सभी आशा भरी आँखों से उसकी और ताकने लगी जुनिया भी चौकट पर आखड़ी हुई थी होरी उदास बैठा था, कैसे मोहाद होए, कैसे चबेना खाए ऐसा लज्जित और ग्लानित था मानो हत्या करके आया हो धनिया ने पूछा, कितने की तौल हुई? एक सो बीस मिले, पर सब वहीं लुट गए, धिला भी न बचा धनिया सिर से पाउं तक भसम हो उठी, मन में ऐसा उद्वेग उठा कि अपना मू नोचले बोली, तुम जैसा घामाड आदमी भगवान ने क्यों रचा, कहीं मिलते तो उनसे पूछती तुम्हारे साथ सारी जंदगी तलक हो गई, भगवान मौत भी नहीं देते कि जंजाल से जान छूटे उठा कर सारे रुपे बहनोईयों को दे दिये, अब और कौन आमदनी है जिससे गोई आएगी, हल में क्या मुझे जोतोगे, या आप जोतोगे मैं कहती हूँ, तुम बुढे हुए, तुम्हें इतनी अकल भी नहीं आई कि गोई भर के रुपे तो निकाल लेते, कोई तुम्हारे हाथ से छीन थोड़ी लेता, उसकी ये ठंड किसी और की देह पर लगता नहीं, ले जाओ सबको नदी में डुबा दो सिसक सिसक कर मरने से तो एक दिन मर जाना फिर अच्छा है, कब तक पुआल में घुस कर रात काटेंगे, और पुआल में घुस भी लें तो पुआल खा कर रात हो न जाएगा, तुमारी इच्छा हो तो घास ही खाओ, हमसे तो घास न खाई जाएगी यह कहते कहते वें मुस्करा पड़ी, इतनी देर में उसकी समझ में यह बात आने लगी थी कि महाजन जब सिर पर सवार हो जाए तो अपने हाथ में रुपे हूँ और महाजन जानता हो कि इसके पास रुपे हैं, तो असामी कैसे अपनी जान बचा सकता है होरी सिर नचा किये, अपने भाग्ये को रो रहा था, धनिया का मुस्कुराना उसे न दिखाई दिया, बोला, मजूरी तो मिलेगी, मजूरी करके खाएंगे धनिया ने पूछा, कहां है इस काउमें मजूरी, और कौन मू लेकर मजूरी करोगे, मैं तो नहीं कहलाते होरी ने चिलम के कई कश लगा कर कहा, मजूरी करना कोई पाप नहीं है, मजूर बन जाए तो किसान हो जाता है, किसान बिगड़ जाए तो मजूर हो जाता है मजोरी करना भागय में ना होता तो यह सब विपत क्यूं आती क्यूं गाय मरती क्यूं लड़का नालायक निकल जाता धनिया ने बहु और बेटियों की और देखकर कहा तुम सब की सब क्यूं घेरे खड़ी हो जाकर अपना अपना काम देखो वे और हैं जो हाट बाजार से आते हैं तो बाल बच्चों के लिए दो चार पैसी की कोई चीज लिए आते हैं यहां तो यह लोब लग रहा होगा की रुपें तुड़ाएं कैसे एक कम ना हो जाएगा इसी से इनकी कमाई में बरक्त नहीं होती जो खरच करते हैं उन्हें मिलता है जो ना खा सकें ना पहन सकें उन्हें रुपें मिले ही क्यों जमीन में गाड़ने के लिए होरी ने खिलखिला कर पूछा कहा है वे गाड़ी हुई थाती जहां रखी है वहीं होगी रोना तो यही है कि यह जानते हुए भी पैसों के लिए मरते हो चार पैसी की कोई चीज लाकर बच्चों के हाथ पर रख देते तो पानी में न पढ़ जाते जिंगुरी से तुम कह देते कि एक रुपया मुझे दे दे नहीं तो मैं तुम्हें एक पैसा न दूँगा जाकर अदालत मिलेना तो वहे जरूर दे देता पूरी लज्जित हो गया अगर वह जला कर पच्ची सो रुपय नोखे राम को ना देता तो नोखे क्या कर लेते बहुत होता अबकाया पर दो चाराना सूद ले लेता मगर अब तो चूख हो गई जुनिया ने भीतर जाकर सोना से कहा मुझे तो दादा पर बड़ी दया आती है बिचारे दिन भरके ठके मांदे घर आये तो अम्मा कोसनी लगी महाजन गला दबाये था तो बिचारे क्या करते तो बैल कहां से आएंगे महाजन अपने रुपे चाहता है उसे तुम्हारे घर के तुखडों से क्या मतलब अम्मा वहां होती तो महाजन को मज़ा चखा देती अभागा रोक कर रह जाता जुनिया ने दिल लगी की तो यहां रुपे की कौन कमी है तुम महाजन से जरा हस कर बोल दो देखो सारे रुपे चोड़ देता है की नहीं सच कहती हूं दादा का सारा दुख दलिदर दोर हो जाए सोना ने अपने दोनों हातों से उसका मुँ दबा कर कहा बस चुपी रहना नहीं कहे देती हूं अभी जाकर अम्मा से माता दीन की सारी कलई खोल दूँ तो रोने लगो जुनिया ने पूछा क्या कह दोगी अम्मा से कहने को कोई बात भी तो हो जब वह किसी बहाने से घर में आ जाते हैं तो क्या कहूं निकल जाओ फिर मुझे से कुछ ले तो नहीं जाते सिवाई मीठी-मीठी बातों के वह जुनिया से कुछ नहीं पा सकते और अपनी मीठी बातों को महंगे दामों बेचना भी मुझे आता है मैं ऐसी नाड़ी नहीं हूँ कि किसी के जहासे में आ जाऊं हाँ जब जान जाऊंगी कि तुम्हारे भाईया ने वहां किसी को रख लिया है तब किसी की नहीं चलाती तब मेरे उपर किसी का बंधन न रहेगा अभी तो मुझे विश्वास है वहें मेरे हैं और मेरे ही कारण उन्हें गली-गली ठोकर खाना पड़ रहा है। हसने बोलने की बात नियारी है, पर मैं उनसे विश्वास खात ना करूंगी। जो एक से दो का हुआ, वह किसी का नहीं रहता। शोभा ने आकर होरी को पुकारा और पटेश्वरी के रुपे उसके हाथ में रखकर बोला, भाया तुम ये रुपे ले जाकर लाला को दे दो, मुझे उस घड़ी नजाने क्या हो गया था। होरी रुपे लेकर उठा ही था कि शंक की ध्वनी कानों में आई, गाउं के उस सिरे पर ध्यान सिंग नाम के ठाकुर रहते थे, पल्टन में नौकर थे और कई दिन हुए दस साल के बाद रजा लेकर आये थे, बगदाद, अधन, सिंगापूर, बर्मा, चारों तरव घुम चुके थे, अब ब्यहा करने की धुन में थे, इसलिए पूजा पाठ करके ब्रह्मनों को प्रसन रखना चाहते थे, होरी ने कहा, जान पढ़ता है, सातो अध्याय पूरे हो गए, आरती हो रही है, शोभा बोला, हाँ, जान तो पढ़ता है, चलो, आरती ले लो, होरी ने च शेर सेर भर मिठाई बेना भेजा था, होरी से जब कभी रास्ते मिल जाते कुशल पूछते, उनकी कथा में जाकर आरती में कुछ न देना अपमान की बात थी, आरती का थाल उनहीं के हाथ में होगा, उनके सामने होरी कैसे खाली हाथ आरती ले लेगा, इससे तो कहीं अच् खाट पर लेट रहा, मगर उसका हिदय मसोस मसोस कर रहे जाता था, उसके पास पैसा भी नहीं है, तामे का एक पैसा, आरती के पुन्य और महातम्य का उसे बिलकुल ध्यान न था, बात थी केवल व्यवार की, ठाकुर जी की आरती तो वहे केवल श्रद्दा की भेंट दे कर ले सकता था, लेकिन मर्यादा कैसे तोड़े, सबकी आँखों में हेटा कैसे बने, सहसा वह उट बैठा, क्यों मर्यादा की गुलामी करे, मर्यादा के पीछे आरती का पुन्य क्यों छोड़े, लोग हंसेंगे, हंसले, उसे परवा नहीं है, भगवान उसे कुकर्म से बचा झाल